मिडलीस्ट जंग की आग में जुलस रहा है 7 अक्तूबर 2023 को हमास के इसराइल पर हमले के बाद से इस इलाके में तवाही मची हुई है लिवनान का हिस्बुल्ला समू लगातार इसराइल पर बरस रहा है लड़ाके उतरी इसराइल पर बेहिसाब हमले कर संगर्ष के दाइरे को बढ़ाने पर तुले हैं बीते दिनों इस्राइली एस्ट्राइक से बोखलाई इस बुल्ला ने एक साथ पचास से ज़्यादा रोकेटों की बोच्छार की समू के ताबर तोड हमलों से इस्राइल समेट मिडल इस्ट में हलचल तेज हो गई है लेवनान के इस्लामिक पर्तिरोत के सेनानियों ने इस्राइल के खिलाफ अपना रोधर रूप अक्तियार कर रखा है समू ने कथित तोर पर कबजे वाले सफ़त के पास इस्राइली आईलेट हाशेर पस्ति को निशाना बनाया तारगेट कर दागे गए रोकेट से इस्राइल के कबजे वाले फिलिस्तिनी इलाके में बड़े प्यमाने पर आग लग गई खास बात है कि इस इलाके को यहूदी दरम के चार पवित्र शहरों में से एक की रूप में जाना जाता है बता दे कि यह इस्राइल के उत्री जिले का एक एहम शहर है सफद गलील और इस्राइल का सबसे उचा शहर है यहां बड़ी संख्या में यहूदी समुदाए के लोग रहते है दक्षणी लेबनान से दागेगर रोकेटों के चलते उत्री कबजे वाले फिलिस्तिन की कई बस्तियों में साइरन बचने लगे इनमें कबजे वाले शहर सफद, अमुका, मीशिमार, हाइडेन, आयलेट की बस्तियां भी शामिल है इस्राइली मीडिया ने बताया कि उपरी अल जलील के इलाकों पर रोकेट अटैक से बड़े स्तर पर आग लग गई सबसे एहम यह है कि इन इलाकों में इस्राइली निवासियों को अभी तक सुरक्षित स्तानों पर नहीं बेजा गया है मालूम हो कि पिछले कुछ हफतों से इजबुला नए नए इलाकों पर बंबारी कर रहा है ऐसे में इस्राइल के लिए मुश्किले बढ़ती जा रही है लेबनान और इस्राइल के बढ़ते तनाव का खामियाजा बॉर्डर के नजदी की इलाकों में बसे इस्राइलियों और लेबनानियों को उठाना पड़ रहा है इस्राइल की लेबनान में हो रही लगतार एस्राइक से इजबुला ने अपने सैने ऑप्रेशन को धार दी है इस से उत्री इस्राइल पर दिन रात आस्मान से आग बरस रही है 17 अगस्त साल 2024 को हजारों लोग हिजबुल्ला के हमलों से बचने के लिए बॉम शेल्टर्स की और भागे वहीं हिजबुल्ला ने अलनबातिय गवर्रेट में लिबनानी शहर केफोर पर इस्राइली हमले का जवाब दिया दरसल इस्राइली सेना ने केफोर गाटी में एक अवासी इलाके पर हमला किया इसमें करीब 10 लोग मारे गए थे जबकि 5 लोग घायल हुए थे बताया जाता है कि जादतार हताहत सीरियाई नागरिक थे हिजबुल्ला ने इस्राइल के कबजे वाले उत्री फिलिस्तिनी शेत्रे में आईलेट हाज शेर बस्ती पर ग्रेट परकार के रोकेट तोप खाने के गोले दागे ऐसा दावा है कि 8 हक्तुबर साल 2023 को अपना सैने समर्थना बियान शुरू करने के बाद ये पहली वार है कि हिजबुल्ला ने बस्ती को निशाना बनाया प्रतिरोद ने इस्राइली अलमर्ज मिलिटरी साइट की और दो FPV ड्रोन भी लॉंच की जिस ओटक से लदे ड्रोन इस्राइली सैनिको की और से ओपरेट एक जगे पर बस्ते समू ने दावा किया कि इस स्ट्राइक के दोरान कई इस्राइली जवान बुरी तरह हताहत हुए है अपने एडवान्स हतियारों के दम पर हिजबुल्ला लगातार इस्राइल के लिए बड़ा सिरधर्द बन गया है परतिरोध ने इजराइल के कपजे वाले लेवनानी कफर चोबा हिल्स में अल सुमाक का मिलिटरी साइट पर भी हमला किया वहीं लड़ाकों की तोप खाना यूलिट ने रुई सेट अल आलम मिलिटरी साइट पर भी सर्टिक हमले का बड़ा दावा किया है इसके अलावा सम्मू ने बताया कि अदाव जारुन मिलिटरी साइट पर निशाना बेदते हुए गाजा का समर्थन किया है किया बड़ा किया है